कॉंग्रेस आज विपक्षित दल में है लेकिन कितनी बउखला हर्थ गाली गलोज पर उधर आए मौत का सउधागर सोनिया जी ने कहा था खून की दलाली रहुल गांधी ने कहा मोदी जी के लिए गंदी नाली का कीड़ा एक कॉंग्रेस नेता ने कहा गंदा अग्मी मनिशंकर आयर ने कहा नीच कॉंग्रेस के नेता ने कहा और राहुल गांधी के रहे अज उसके पहले भी हिटलर नटवरलाल तुगलक रावन निकम्मा भसमासूर न जाने गालियों की सारी डिक्ष्णरी खतम कर रहे हैं मोदी जी का मुकाबला नहीं कर सकते मोदी जी पर आरोप नहीं कर सकते इसलिए अब गाली गलोज करना यही कॉंग्रेस का मकसद बन गया है यह जटपढ़ात है और कल तो कॉंग्रेस एक नेता ने कहा मोदी माने क्या मसूद उसामा दावूद और आयसा है कितना सारुजनिक चर्चा का स्तर गिराएगी कॉंग्रेस हम लोकतंतर में रह रहे हैं उनकी छटपटाट है क्योंकि उनकी मान्यता है कि उनके सिवा कोई राज नहीं करेगा और अब मोदी के रहते यह सत्ता पर आने का खाब भी नहीं देख सकते है इसलिए यह गाली गलोच है और यह गाली गलोच कॉंग्रेस के संस्कुर्ती है Congress की सोच है Congress के DNA में है ये सब गाली गंदी गाली कर देना लेकिन वो समझ नहीं रहे कि गाली का जवाब जनता लोगतांत्रिक तरीके से बहुत मजबुती से देगी चुनाव में क्योंकि कभी देश ने गाली गलोज की समस्कुति को स्विकारा नहीं है उसके साथ-साथ और वह एक दैशना काम चाय वाला Along की पिछले चुनाव में चाई वाला हमारे काद्रियहरा के बाहर चाय का दुकान लगा सकते हैं हम देंगे स्ट्राइन की जखा इतना आहंकार इतना गरде का अपमान स्वाविश से जीने वाले का और एक अपने विपक्ष में खड़ा है उसकी काबिलियत देखकर हैरांग लोग अब यहां तक आ गए कि चाय वाला कहा पकोड़े वाले बीच में एक फ्रेद चलाया कि पकोड़े वाला यह क्या रोजगार है और अभी कह रहें चौकिदार तो यह गरीब के लिए चौकिदार और यह सम्मान से नहीं बोल रहें चौकिदार चोर है बोल रहें चाय वाला यानि गलत है ऐसा बता रहें पकोड़े वाला यानि मेहनत से कमाने वाला हर इंसान गलत है जो बेईमान की कमानी खाता है कमाई खाता है वही केवल कॉंग्रेस मे पाक साफ है जो बेईमान की संपती खाता है बेईमानी से मेहनत न करके उनका सम्मान कॉंग्रेस में है और जो मेहनत करता है वो चाय वाला हो पकोड़े वाला हो चौकिदार हो उसका अपमान करते हैं और ये भी समझ लै कॉंग्रेस कि गरीब का इसा अपमान करने ओलों को गरीब कभी बक्सते नहीं क्योंकि वह स्वाभिमान से जिंद्गी जकते मेहनत से जिंद्गी जितते हैं। और उसको आज इस तरह से गाली गलोज पे जब कॉंग्रेस आती है तो कॉंग्रेस की छट-पठाहट पूरी समझ में आती है देश भर में दुनिया में कही भी लोग तंत्रक चुनाव में चर्चा का स्तर कभी भी इतना नहीं गीरा जितना कॉंग्रेस नहीं गिराया है हम उसकी भर्चना करते हैं लेकिन गाली का जवाब हम गाली से नहीं दे रहे हैं पूरा देश कह रहा है मैं हूँ चोकिदार और चोकिदार है इसलिए चोर भाग रहा है